नमस्कार दोस्तों, आप भी अपने पुराने डेस्कटॉप को एक न्यू लैपटॉप की तरह यूज़ करना चाहते हैं, मतलब वायरलेस internet connectivity सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और आज की डेट में जितने आपको फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं, मतलब डायरेक्टली मोबाइल से without any wire quick share के द्वारा, नियर बाय शेयर के द्वारा डायरेक्टली अपने डेस्कटॉप में फाइल शेयर करना, Bluetooth connectivity आपको देखने के लिए मिलती है। साथ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि मोबाइल के हॉट स्पॉट से डेस्कटॉप को रन अप करना है, या नॉर्मली आपके घर में राउटर है और आपको कोई भी वायर लेके नहीं जानी है घर के अंदर, तो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है एक ऐसे डिवाइस की जो डायरेक्टली 5 GHz पे एंड 2.4 GHz पे लॉन्ग रेंज है तो 2.4 GHz आपके लिए बेस्ट रहता है, लेकिन पास में है आपका मेन ब्रॉडबैंड राउटर तो नॉर्मली आपको 5 GHz पे अच्छी स्पीड मिलती है। तो एक सबसे अच्छा हमें डिवाइस देखने के लिए मिला जो कि मेरे बजट में देखने के लिए मिलता है, मैच LB-Link। इसमें आपको मल्टीपल फैसिलिटी मिलती है और रियली जिस प्राइस में आता है ये पूरे पैसे वसूल करता है, क्योंकि जो आपको अभी मैं स्पीड टेस्ट दिखाने वाला हूँ, इसकी सब कनेक्टिविटी दिखाने वाला हूँ, रियली आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं प्रोडक्ट की, तो ये आपको देखने के लिए मिलता है। थोड़ा सा पास लुक देखेंगे तो match LB-Link Bluetooth 4.2 plus A C sixty छः सौ पचास एम बी पी एस की स्पीड आपको देखने के लिए मिलती है। मॉडल जो है वो आपको L B D W N sixty five zero B T देखने के लिए मिलता है और इसमें आपको ये connectivity फीचर देखने के लिए मिलते हैं, मतलब थ्री इंटू स्पीड देखने के लिए मिलती है। नॉर्मल Bluetooth 4.0 के मुकाबले डुअल बैंड connectivity मिलती है, मतलब 2.4 GHz पे भी वर्क करता है, 5 GHz पे भी, और वेव टू मीमो देखने के लिए मिलता है एंड प्लग एंड प्ले, मतलब लगाते के साथ ही। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है वारंटी, जो कि आपको 3 साल देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे आप कितने डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं और किस किस तरीके से नॉर्मल अपने डेस्कटॉप के लिए या लैपटॉप के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लैपटॉप ख़राब हो जाती है तो उस पर भी यूज़ कर सकते हैं मल्टीपल connectivity ऑप्शन। जैसे कि यहाँ पे मैं दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखेंगे तो अपने पीसी से कनेक्ट करके आप Bluetooth माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, Bluetooth स्पीकर हो गया, गेम पैड हो गया, हेडफोन हो गए और मोबाइल फ़ोन और टैबलेट्स को भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। इजी टू कनेक्ट है, जैसे ही इसमें दिया है वैसे ही आपको connectivity देखने के लिए मिलती है लाइक this. तो यहाँ पे वायरलेस रिसीवर है, सिर्फ आपको अपने डेस्कटॉप को कनेक्ट करना है और डायरेक्टली आप मल्टीपल फैसिलिटी इसकी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले बात करी जाए तो यहाँ पे क्या इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलता है, तो सबसे पहले एक सीडी हमें देखने के लिए मिलती है जो कि ड्राइवर connectivity के साथ, मतलब इसके अंदर ड्राइवर है कि इत्तेफाक कि आपकी विंडो पुरानी है तो, और नॉर्मली किसी में बहुत ज़्यादा रेयर कंडीशन होती है जिसमें कि आपको ड्राइवर मिसिंग देखने के लिए मिले, तो वहाँ पे नॉर्मल आप मतलब सीडी के द्वारा भी ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये पैकेजिंग देखने के लिए मिलती है, मतलब यहाँ पे एक प्रोडक्ट पे मतलब डोल पैकेजिंग यूज़ की जा रही है।
अलग-अलग प्रोडक्ट के लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मतलब इतनी बड़ी सेफ्टी के साथ एक छोटा सा डोंगल हमें देखने के लिए मिलता है, जो कि यहाँ पे मैं दिखाऊं आपको, ये छोटा सा डोंगल आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि आपको ये डिवाइस है और ये मैच LB-Link का देखने के लिए मिलता है। मतलब इतना छोटा सा डिवाइस जो कि नॉर्मली आपकी WiFi connectivity को, Bluetooth connectivity को नॉर्मली फाइल शेयर कर सकते हैं, सारी कुछ फैसिलिटी आप डायरेक्टली इससे कर सकते हैं। रियली पूरा गेम चेंजर डिवाइस है। और चलते हैं सीधे लाइव डेमो पे और देखते हैं कि क्या एक्चुअली मैं अपने डेस्कटॉप में क्या-क्या नया कर सकता हूं इसे लगा के, और क्या-क्या नई फैसिलिटी आज की डेट में नॉर्मली रिक्वायर्ड होती है। तब आप फोटो शेयर कर रहे हैं, वीडियो शेयर कर रहे हैं और अरे सी टाइप connectivity केबल लगानी पड़ेगी, ये लगाना पड़ेगी, आप क्विक शेयर से ईजिली हो जाता है। चलते हैं सीधे लाइव डेमो पे।
तो दोस्तों यहाँ पे हम ट्राई करेंगे डोंगल को। तो यहाँ पे 5 GHz and 2.4 GHz and ये जो आपको आनंद एयर फाइबर दिख रहा है, ये जियो एयर फाइबर है जो कि WiFi 6 टेक्नोलॉजी पे वर्क करता है, वो भी यहाँ पे एक्सेप्टेबल है। तो जो मेरा कनेक्शन है वो आपको देखने के लिए मिलता है 30 Mbps का, और मैं आपको लाइव डेमो दिखाऊं तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो स्पीड टेस्ट चालू हो जाता है। स्पीड टेस्ट चालू होने के बाद यहाँ पे आप प्रॉपर तरीके से स्पीड देख सकते हैं। जो मेरा 30 Mbps का कनेक्शन है वो प्रॉपर तरीके से मुझे स्पीड देखने के लिए मिलती है, मतलब एक स्टेबल connectivity यहाँ पे मुझे देखने के लिए मिल रही है, जो कि 30 Mbps का कनेक्शन है तो पूरी 30 Mbps speed मिलती है। सबसे अच्छी बात यह है। और यहाँ पे हम बात करें अपलोडिंग स्पीड, क्योंकि लमसम इक्वली रहेगी, ज़्यादा ड्रॉप नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत ड्रॉप लगता भी है तो लेकिन लास्ट टाइम तक जाते जाते वो 30 Mbps ही हो जाएगी। तो इक्वली स्पीड मिलती है, क्योंकि ये जो इशू है ये एक्चुअली आपको ब्रॉडबैंड इशू देखने के लिए मिलता है, ना कि ये डोंगल इशू देखने के लिए मिलता है। तो एक बार और टेस्ट कर लेते हैं जल्दी से, जिसमें कि आपको और ज़्यादा स्टेबल connectivity, फिर मैं आपको दिखाऊंगा क्विक शेयर से कैसे आप फोटो शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर मतलब आपको 30 Mbps शुरू में तो देखने के लिए मिलती है एटलीस्ट, उसके बाद ड्रॉप होते होते क्योंकि स्टेबल होता है network तो वहाँ पे ड्रॉपनेस देखने के लिए मिलता है। लेकिन वो ये अपलोडिंग डाउनलोडिंग स्पीड आपको लमसम 30 Mbps ही देखने के लिए मिलती है, और अपलोडिंग स्पीड भी शुरू में बहुत ज़्यादा हाइक जाती है, फिर डाउन होती चली जाती है, लेकिन अराउंड 30 Mbps ही देखने के लिए मिलती है। ज़्यादा ड्रॉपनेस मतलब अपलोडिंग स्पीड में इशू रहता है, लेकिन ये डोंगल इशू नहीं है, ये जो इशू है वो ब्रॉडबैंड इशू है। तो यहाँ पे बात करी जाए तो ये आपको स्पीड टेस्ट देखने के लिए मिल जाता है। ये है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट, क्योंकि यहाँ पे आप क्विक शेयर जो है वो डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं और इस पे आप कोई भी फाइल ईजिली, जैसे कि आपके मोबाइल फ़ोन में आप जाएंगे, कोई भी फोटो सेलेक्ट करेंगे, उस पर शेयर करेंगे तो क्विक शेयर लिख के आता है। जैसे ही क्विक शेयर पे, जैसे कि यहाँ पे बात करूं मैं डायरेक्टली आप पीसी पे शेयर करते हैं तो इस तरीके से आपको स्पीड देखने के लिए मिलती है और 106 Mbps मतलब 6 MB की फाइल कुछ सेकंड में हो जाती है। और ये जो हमने वीडियो शेयर की है वो ये वीडियो है।
पाँच महीने के बाद क्या हालत हो गई है जियो एयर फाइबर।
तो ये सारी फंक्शनैलिटी आपको डोंगल पे देखने के लिए मिलती है, रियली अमेजिंग है। और आपका जो डेस्कटॉप है वो पूरी तरीके से लैपटॉप एक स्मार्ट मतलब डेस्कटॉप हो जाता है, पीसी हो जाता है, जिससे कि आप और अच्छे तरीके से वर्क कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। रियली अब मोबाइल को डेस्कटॉप से कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है कि मुझे डेटा ट्रांसफर करना है तो मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ। ये वीडियो आपको अच्छी लगे Regular अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।